आज पुजे गुदेव शीर रमणिक मुनी जी महाराज साब का स्वास्त्य अनकूल ना होने के कारण आपके समक्ष उपस्तित नहीं हो पाए हैं उनकी जगे गुरु जी ने मुझे एक आदेश घिया कि आज आज आप कुछ बोलो कुछ सुनने से पहले भजन की दो लाइने गुन गुना लेते हैं गुर्वय पधारो हे दे में विराजो मेरी प्रात्ना है गुर्वय पधारो हे दे में विराजो मेरी प्रात्ना है मैं माइक भी हटा दूँ तो भी मेरी आवाज उस खिड़की तक पहुँचे की मगर आप इतने सारे हो गुरू को अपने घर में उनके चरण पढ़वाना तो चाहते हैं मगर इतनी छोटी सी जीवा को हिलाना नहीं चाहते हैं अब जब तक जीवा ना हिले तो जीवन परिवर्तन कैसे हो एक छोटा सा बच्चा पलंग से नीचे गिर गया और पलंग से नीचे गिरा और बच्चा चोट लगनी थी ओविसली रोने लगा मा अंदर रसोई में काम कर रही थी मा ने दिखा बच्चा गिरा और मा दोड़ी-दोड़ी सारा काम छोड़के दोड़ी-दोड़ी आई बच्चे को उठाया गोदी ने बिठाया, लाड त्यार किया और बच्चा चुप हो गया यह क्रिया देखके बच्चे के अंदर कोतुहल जागा है उसने सोचा कि मैं रोता हूँ तो महाँ चली आती है दोड़ी आती है तो उसने एक दिन क्या किया एक दिवार की तरफ खड़ा होके रोने का ड्रामा किया रोने लगा अब जब रोया, उसने सोचा कि मां आएगी मगर मां नहीं आई अब वो भी आश्चरिए उसने और जोर से रोना शुरू किया मगर मां नहीं आई अब उस बच्चे को बड़ा आश्चरिवा, कमाल है उस दिन में रोया और मगर मां जटा गी और आज मैं रो रहा हूँ, मां आई नहीं रही अब तीसरी बार उस बच्चे ने और जोर से रोना शुरू किया पूरा जोर लगा के रोना शुरू किया मगर मां नहीं आई अब उस बच्चे को सोचा के कमाल है यह कैसा हो गया उस दिन में रोया, मां जटा आई आज में तीन बार रोया, मगर मां आई नहीं क्या बात हो मां के पास गया, मां मां यह बता, उस दिन मैं पलंग से नीचे गिरा में रोया और तु जट हागी और आज मैं तीन मां रोया मगर तू आई नी क्या बात मा ने-क है बेटा मैं तेरी माँ हूं तेरी ओरिजनल आवाज को पहचानते हैं तेरी दिखावटी आवाज को पहचानते और तेरी ओरिजनल आवाज को पैचानती हो इसलिए मैं नहीं आए तो ये ड्रामे कर रहा था तो वैसे ही जब तक हम गुरू के साथ दिल से नहीं जुड़ेंगे तब तक गुरू की किर्पा भी होने वाली नहीं है बेशे कहां कितना बोलो गुर्देव आपकी किर्पा गु दूर बैटे हो वही से हमार को आश्कीरवाद मिल जाता है आपने बहुत बार सुना ना चंदन बाला के बारे में सुना ना किया भावना भाई के भगवान आएं तो मैं ये उर्दो के बाख ले भराओ भगवान आ गए सुबाहों को आर ने क्या सोचा क्या भावना भाई ती दन्य है वो लोग जो भगवान के दर्शन कर रहे हैं दन्य है वो लोग भगवान की वानी सुन रहे हैं दन्य है वो भूमे जहां प्रभू के चरण पड़ रहे हैं काश इस मेरे शेत्र में भगवान आ जाएं तो मैं उनके चर्णों में दिख्षा ले लू और भगवान ने जाना था पस्चिम की तरफ मगर उसकी दिल की भावना उसकी दिल की फीलिंग उसके दिल की पुकार ने भगवान को पस्चिम की जगए उत्तर में कि उस्वाव कुमार की तरफ खीच डाला आ कि यह ही तो होती है बगति की प्यास बगति की पुकार मुला हो अब हुमारे अंदर भगति के पुकार ही नहीं कि सत्य है इस अधिन मन में बधक्ति की पुकार आएगी आप सो काम छोड़ कर स्थानक में आएंगे सो काम छोड़ कर अरे छोड़ो ये जिन्दगी भर काम करते हुए हो गया अरे ये काम तो फिर भी होता रहेगा अरे आज मैं हूँ तो भी काम चल रहा है कल मैं नहीं भी होंगे तो होंगा तो भी काम चलेगा ये दुनिया का ये संसार का काम किसी का रुकने वाला नहीं है बस हमारा एहंगार है कि मैं ना हूँ तो काम चले ना अभी बहुत बार वह सुना है ना कुत्ता बैल गाड़ी के नीचे जा रहा था और कुत्ते ने सोचा ये बैल गाड़ी मेरे दम ते चलती है एहनकार में कुट्टा छोड़ा होके चलने लगा और बैल गाड़ी उसके उपर चल रही थी, कुट्टे ने सोचा मेरे बिना एक गाड़ी ना चले और कुट्टा सोचा रुक गया और देखा गाड़ी आगे से रगती, हम भी यही सोचते हैं, कि हमारे बिना किसी का कुछ नह होना हमारे बीना समाज नहीं चलेगा हमारे बीना घर परिवार नहीं चलेगा हमारे बीना वैपार नहीं चलेगा सब चलते हैं सब अपनी विवस्ता के नुसार सब चलते रहते हैं बस हमारा ये मोह अटक जाता है उस मोह के कारण हम इतना बड़ा लाब मिलना था उससे वन्चित रह जाते है तो इसलिए एक बार सुन लो दूसरी बार बोलने का प्रयास करो गुर्वे पदारों है दे में विराजो मेरी प्रातना है गुर्वे पदारों है दे में विराजो मेरी प्रातना है मेरी प्रातना है अपना बनालो चर्णी लगालो अपना चर्णी लगालो मेरी वंदना है मेरी प्रातना है अपना बनालो चर्णी लगालो मेरी वंदना है मेरी प्रातना है गुर्वे पदारों है दे में विराजो मेरी प्रातना है मेरी प्रातना है सर्पत्म वीत्राग प्रभुष्यामण भगवान महावी स्वामी के चर्णो में शत्चत वंदन नमन पुझे गुदेव के चर्णो में शत्चत वंदन नमन पाट पे विराजित पंच परमेश्ति के चतुत पद के धारकुपाद्य भगवन के चर्णो में शत्चत वंदन नमन पुझे गुदेव श्रमण संग्य सलाकात, शिर्मनिक गुरुजी के चर्णों में शच्चत वंदन नमन, पुझे रिश्यमुनी जिमाराइसा, पुझे तपस्वी जिमाराइसा के चर्णों में, वंदन नमन करने के प्रश्चात, गुरुदेव की किर्पा से, आपके समक्ष कुछ अपने भाव अपने विचार रखता हूं सबसे पहला कोश्चन हमारा है जीवन का सार क्या है जीवन का सार क्या है क्या सार है जीवन पहले जीवन क्या भी कुछ दिन पहले गुर्देव से सुन रहे थे ना जीवन क्या है B2D birth and death जनम और मिर्ट्यों के बीच में जो है उसे कहते हैं जीवन और बी और डी के बीच में सी अभी आपने सुना सी मतलब च्वाइज आप अपने जीवन को कैसा जीना चाहते आप अपने जीवन को इस परकार जीना चाहते हैं कि आप नर्ग के अधिकारी बन सकते हैं या आप अपने जीवन में जीवन को ऐसा जीना चाहते हैं तिरियंची भी बन सकते हैं और आप अपने जीवन को ऐसा जीएं कि देवलोग के देव भी बन सकते हैं और सबसे बड़ी चाइस आग की सी है कि आप अपने जीवन को इस परकार जिये कि हम वापिस मनुष्य भी बन सकते हैं और एक और चाइस, यदि अपने जीवन को ढग से नहीं जिया तो आपकी चाइस निगोद में भी हो सकती निगोद में भी जा सकते है ये चौइस हमारी है कि हम अपने जनम और मिर्तों के बीच में जो जीवन है उसको किस परकार जीते हैं? कैसे जीते हैं, जीतो देवलोग के देव भी रहे हैं, वो अपने पुन्ने को भोग रहे हैं, नार्कियों को जीवे हैं, वो भी जी रहे हैं, वो अपने पाप को भोग रहे हैं, त्रियंच है, वो भी जी रहा है, वो अपने पेट के दम पे जी रहा है, कि मेरा कैसे न कैसे प अभार क्या है ओग आधी सार है जीवन का बता सकते हैं कोई है क्या सार है जीवन का बोली के दो तू अभी नहीं बोलेंगी तेकिसलेंट है ने आधीन कुस्ति Ka 58 स्टुडेंटेंट कुछ नहीं जूरह क्यों अभी यहां से चुटेंगे और नीचे देखो नीचे से तीसरे मंजिल तक आपके आवाज आती है अभी हम पूछ रहे हैं क्या है अभी आप इतनी है अच्छे इनुसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं कि बोलते ही नहीं है बस सिर्फ टीचर की सुनते ही रहते हैं अभी हमारे जीवन का सार पता है क्या जीवन हमारे चार चीजों के चार चीजों के आसपासी घूनता रहता है तो सार हम दो बाद में देखी और हमने उन चार चीजों को ही जीवन का सार समझ लिया वो चार चीज क्या हैं बड़ा फेमस हैं वो चार चीज आपकी जीवन में भी है वो चार चीज क्या है वो चार चीज है पहला है पैसा हमारा पूरा जीवन पैसे के चारों तरफ गुमता रहता है गुमता रहता है एक नहीं पैसा पैसा होना चाहिए पैसे के बिना इंसान की कदर नहीं पैसे के बिना आप कुछ नहीं कर सकते आप माना कि भगवान महा आप कहते हैं पैसा कमाना बुरी बात नहीं है भगवान महावीर ने भी पैसे कमाने के लिए कभी माना नहीं किया यदि आप श्रावक हैं तो पैसे क्यों उप्यों गिता है पैसे से घर बाहर चल सकता है पैसे से बच्चों की बढ़ाई चल सकती है पैसे से परोग कार के खारी किये जा सकते है पैसे से कहीं आउशकता है वहाँ दान भी दिया जा सकता है पैसे के लिए भगवान ने मना ने किया भगवान कहते है पैसा कमाओ एक रस्ती तुम पैसा कमा सकते हो कमाओ जब पैसे कमाने का समय आए तो दो हाथ की जगे सो हाथ कर लो क्या कहा भगवान ने पैसा कमाओ पैसा कमाने है तो दो हाथ की जगे सो हाथ करके पैसा कमा ओ मगर याद रखो जब आपके देश को समाज को राष्ट्र को पैसे की आवशक्ता है जिस सो हाथ से पैसे आपने कमाए है उसके लिए आप हजार हाथ करके उस पैसे को लुटाओ जगाओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ है और यदि समाच और देश राष्टर नहीं है तो हमारा भी कोई विजूद नहीं अभी देखिए आपने उपास्तक दसंग सुत्र पढ़ा है कभी पढ़ा है आजकल हमारे सादू क्या करते हैं दश्री कालिक पढ़ो अचारंग सुत्र पढ़ो क्योंकि उसमें सादू की चर पढ़ा है इस सब कुछ बता याँ इन 32 सास्तरों में से सिर्फ एक सास्तर ऐसा है जो श्रावकों के लिए है वह उपासक दसांग सुत्र है उसमें क्या है है जी दश्रावकों का वर्णन है अब यहां बताओ कि दस राग को के पास कितना पैसा था कियते हैं एक आग्टर स्रावचों में कुछ रागकों के पास चार पाच पाच छे चे अथा टब गोकुल होते थी गोकुल utilizz जहां गाएं रखते और एक गोकुल में दस हजार गाएं होती थी दस हजार गाएं और आठ गोकुल जिसके पास है तो कितना होगा मैथमेटिक लगाओ असी हजार गाएं और असी हजार गाएं का कितना पालन पोशन करना पड़ता होगा कितना गात पूल देना पड़ता होगा कितना उनके चारा करना और कितना दूद कितना दूद की बिक्री और कितनी खमाई होती हो यह तो फूर एक एक्जामपल है कि उन्दस रहोकों में इतना पैसा होता था उसके हिसाब से आपके पास तो कुछ भी नहीं है उनके पेर के नाखुन के बराबर भी आपके पास धन नहीं है कभी पढ़के देख वो पासक दसाम सुत्र तो इतना धन होने के बाद भी वो धरम को कभी छोड़ते हैं नहीं थे पोशत के दिनाना पोशत करना सामाइक नित्ते परते सामाइक करना इतना धन होने के बाद भी धरम के पर्ति उनके लगाव था हमारे पास इतना धन भी नहीं है तोंगार हमारा धरम के पर्ति कितना लगाव है कि अन्यता मत लीजीगा और जोभी बुरा भी मत मानिएगा किकि आ। कि विरोध में नहीं औरहे मुझको दवाई चाहिए मुझको कपड़ा चाहिए तो भी मैं आपको पोऊँगा न lunch जीवन का चारोत्राव क्या गुम रहा है पहला है पैसा,, पैसे की चारो तरफ हम गोह सकते हैं पैसे से आप साधन कात्रेट्स कर सकते हैं पैसे से आप अच्छा बड़ा बंगरा बना सकते हैं पैसे से आप एक अच्छी लगजरी गाड़ी खरी सकते हैं पैसे से आप ब्रैंडिड कपड़े ब्रैंडिड मुबाइल खरी सकते हैं पैसे से आप सुख के साधन खरी सकते हैं मगर सुख नहीं खरी सकते हैं यह दी आपका पैसे के परती मों है तो वो पैसा आपको अध्य गति की तरफ ले जाएगा पक्का अनिश्चे थी अभी आपने बहुत बार सुना है केहते हैं मोमन सेट के पास राजा श्रैनिक से भी जैदा धन था जदी आप अपने हाटको धन के अभी आप अपको समरिद्द समस्ते या आप हमें धन से अपने हाटको बड़ा समझते हैं तो राजा कि मौमन् स्यिट के पास राजा श्रेनिक से भी धन इतना था, मगर लें कहा गया। सात्वी नर्ग में गया। उसें कोई धिंसाय नहीं की, कोई विबिचार भी नहीं किया। मगर धन के मौ 사ता नर्ग में गया। अब यह बताओ कि उनको इस मौमन सेट को इतना धन प्राप्त कैसे हुआ पता है सुना है कभी आपने सुना है उसको इतना धन प्राप्त कैसे हुआ उसके पूरो भाव में उसने उसके पिछले भाव में उसने एक साधू को लड़ू बहराई बात को समझन और समझ कि अपने दिमाग से दिल की तरफ ले जाना उसने उस साथू को लड़ू बहराए और बहरा के बड़ा खुश हुआ कि आज मझे सुपात्रदान करने का असर प्राफ हुआ कभी आपके मन में आते क्या आते कभी और आता है तो बहुत बड़ी आगाए बीच में एक चोटी सी बात बता दो एक स्रावक गुर्देव के दर्शिन करने हा लिए और उनका घर था दूर अब दूर था तो अब साथू को गर्मी बहुत है साथू को ले जाना बड़ा मुश्किल अब उसने क्या थी कि संडे को आता संडे को बच्चे पाठशाला चलती थी बच्चे अपना सीखते थे उस व्यक्ति ने उसन बच्चों के अंदर आके बीच में आके कहा कि देखो कोई बच्चा मेरे घर में गोचरी लेके आएगा तो मैं उसे दस रुपे दूंगा पुर अगले दिन वीस बच्चे उस सादू को उस श्रावक के घर लेके आएगा किसको उन सादू को बीच बच्चे मतलग कितने रुपे होए दूसु रुपे अभी दूसु रुपे में एक सुपात्र दान मिल रहा है मेर को संतों के पात्रे में दान देने का सुपसर मिल रहा है तो उसने दूसु रुपे कोई बड़ी बात नहीं होती है तो ऐसा पुन्य का आर्जिन करने के लिए मारक तो कुछ मर्जी चाहिए तो उसने सादू को लड़ू बहराए मोमन सेट के पूरो भव में बहराने के बाद सादू तो चले गए अब लड़ू का थुड़ा वो चूरा पड़ा था उतने चूरा उठाया और मुमें डाला अरे लड़ू तो बहुत मीठे हैं बहुत स्वाद हैं फिर पश्चा ताबागे मैंने संतों को सारे क्यों दे दिये सारे क्यों दे दिये अरे दो दे देता और एक दे देता मैंने खा मैं खा सारे दे दिया मगर दान दिया अब याप मेंसे भी ऐसे होंगे दान देने के बहावना तो बहुत होगी मगर दे नहीं सकते दान तो उसमें दिया मगर देने के बाद पश्चाताब कर लिया क्या है सारे लटु की थी एक दे देता दो दे देता वो दान देने का उस मौमन सेट को धन तो बहुत मिला मगर दान देने के बाद पश्चाताब किया तो उस दन का भोग नहीं कर पाया इसलिए भगवान महावीर ने मौमन सेट का नाम कभी नहीं लिया जितना राजाश्रेणी का नाम लिया धन से पैसे से आप साधन खरीज सकते हैं मगर याद रखो उस पैसे से आप पुन्य भी खरीज सकते हैं पुन्य भी ले सकते हैं, पुन्य का उपारजन भी कर सकते हैं, अब एशक माना कि पुन्य बंदन का कारण है, सोने की चेन है, मगर पुन्य धर्म में सयोगी भी बन सकता है, अभी गुर्देव यही की बात है, एक व्यक्ति आया, गुर्देव को कहा, गुर्देव यह सामाई के कपड़े हैं कोई भी व्यक्ति सामाई करना चाहे उन्हें इस सामाई के वस्त्र दे दो ये भी तो पुन्य है ना नो परकार का पुन्य है है ना पांच परकार का पुन्य तो पैसे वाले कर सकते हैं मगर चार परकार का पुन्य तो उसको पैसे की जूरोत नहीं है मन से वच पुन्य कितना सिंपल कितना आसान किसी को जैजिनेंदर बोलना से भी पुन्य का बंद होता है वो भी नहीं हम कर पाते हैं इतने संक्रिन विर्थी होगी है इतने अपने आहिर्दे को हमने छूटा बना लिया है कि जै जिनेंदर उनको बोलते हैं जिन से हमारा थोड़ा सा लगाब है जिन से द्वेश है उनको बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं उनको देखके घर्णा आने लग जाती है उनको देखके द्वेश आ जाता है मगर भगवान महावी ने तो नमस्कार को भी पुन्य बताया इस सद्धन से हम पुन्य का उपार्जन कर सकते हैं मेरी बात पर बीच में रह जाएगी तो जो मैं बोलना चाहता तो वो तो रही जाएगा तो हमारे जीवन का सारा किस की चारो परफ जी रहा है पैसा परिवार पैसा कमारा किस के लिए कमारा परिवार के लिए परिवार को सुख सुविधाय दे दू परिवार को सारी सुविधाय दे दू याद रखो बच्चा लायक हुआ तो आपके जोड़े हुए धन पे कोई इं क्मा रूँगा हुआ। कि मैं अपनी मेहने से कमा लूँगा, पापा के धन से क्या पापा ने अपनी मेहने से कमा ठीक है, वो अपनी ख्मा रहे हैं अपनी मेहने से। मगर मैं पापा के धन से इतना इंटरस्ट नहीं दिखाऊंगा, मैं खुद की मेहनत से, खुद की लगन से, खुद के पुर्शार से, मैं अपने आग को खड़ा हूंगा, यदि बेटा लायक हुआ तो, और यदि बेटा नालायक हुआ, तो भाईया जितना मर्जी जोड के चल दूर दे देते हैं, ब्रेंडड कार देना है, मगर हम अपने बच्चों को संसकार देना भूली जाते हैं, आज भोत घरों में ऐसा है, जिसे यही नहीं पता के गुरुमर आ जाएं, तो क्या कहना मुथेन वंदामी कहना है, कि जे जिनिंदर कहना है, आपने दिया तो, अच का सब कुछ भी दे दिया, कभी संसकार दिये, याद रखना, आपने एड्यूकेशन दे दी, मैं एड्यूकेशन के विरोध में नहीं हूँ, एड्यूकेशन दे दी, मगर उसके साथ संसकार नहीं दिये, तो आप समझो, आपका वृद्ध ता व्यर्थ में चली जाएगी, यादि संसकार दिये, तो वो व्यक्ति वच्चा सोचेगा, मुझे बाहर क्या जाना, मुझे अपने माता पिता के सानिते में ही रहके पढ़ना लिखना है, और उनी की सेवा करनी है, ऐसे ही नहीं ये, शमण कुमार का नाम famous हुआ, करना हम कुछ नहीं चाहते, नाम हमारा प लेटे, आपका कितना मानते हैं, आप एक बार कहके देख लो, चलो स्थानक में चलो, तो आपको क्या जवाब मिलेगा, पपा, आपकी उमर है, आप जाओ, हमारी जब उमर आएगी, हम चले जाएंगे, कहेगा, कहके देख लो, आपने, आपने बच्चों को सब पार भी जरूर दो, और यदि संसकार दिये, तो वो धरम के साथ जुड़े रहेंगे, और यदि संसकार नहीं दिये, पैसा तो भोत कमाएंगे, मगर सदगती की प्राक्ति नहीं कर पाएंगे, परिवार का मतलब परी और वार, परी मतलब चार और और वार मतलब अटेक, प माता-पिता की सुने तो पत्नी कहती है, मेरी नहीं सुनते, सारे माता-पिता के पल्लू से बंदे रहते हैं, मैं भी तो तुम्हारे साथ घर पे आई हूँ, मेरी नहीं सुनते तुम, अब पत्नी की सुने, तो माता-पिता कहते हैं, जूरू का गुलाम बन गया, एक इंसान ए माता-पिता कहते हैं, जोहरू का गुलाम, जब से पत्नी आये, इसने हमारी तरो मुझ फेर लिया, है ना, बच्चों को पैसा दे, बच्चों को सुइदा दे, तो माता-पिता और पत्नी कहते हैं, तुम बच्चों को बगाड रहे हो। इतनी इतनी छूट नहीं देनी चाहिए, बच्चों को तुम भिगाड रहे हो, और बच्चों को सुविदा ना दे, तो बच्चे कहते हैं, मेरा बाप कंजूस, कंजूस है, पैसा ने खर्च करता है, कहां जाएगा लेके, परिवार मतलब चारों और से वार होना, उसे कहते हैं, पर बच्चों के लिए तो सब कुछ दोड़ लूप करता है, अरे बच्चों के लिए तैसा जोड़ दूँ, बच्चों के लिए तैसा ऐसा कर दूँ, बच्चों के लिए ऐसा कर दूँ, और बच्चे आपकी मानते फिर भी नहीं, मानें तो अब जब आप उनके साथ संसकार द होगे तो फिर वो आपको पता ही आजकल की एजुकेशन का क्या हाल हो रहा है पहला है पैसा दूसरा है परिवार तीसरा है परशंसा अरे मेरी परशंसा मैं थोड़ा सा दान दे लू तो मेरी परशंसा हो मैं जब स्थानक में जाओं तो सारे लिए मेरी कुर्शी खाली करें मैं जाओं तो मेरे लिए मेरे गुरु संद भी मेरी परशंचा करे परशंचा की भूग मेरी परशंचा होने चाहिए और चोता है परसिद्धी मेरा लुध्याना में नाम ना हो मेरा पंजाब में ना हो पंजाब में नी मेरा हिंदुस्तान में ना हो हिंदुस्तान में नी मेरा वर्ल्ड में ना हो ये चार चीजें हैं इन चार चीजों के पीछे ही हमारा जीवन घूम रहा है पैसा परिवार परसंशा परसंशा के भूख मैंने या मेरा नाम मेरा ये हो ऐसा हो ऐसा परसंश आपको मांगनी पड़ रही है, परसंसा कैसे होती है, आपके धन से आपके परसंसा नहीं है, आपके धन से देशक आपके सामने को परसंसा कर दे, तीछे आपके कमर मोडी तो क्या करता है, पैसे कहा है, इंकार करता है, इसको क्या करें, इसके लिए बोलना पड़ता है, पैसे कुछ भी कर सकता है आपकी इज़्जत आपकी परसंसा नहीं करता है परसंसा होती है आपके विचार कैसे है और आपका आचरन कैसा है कि आपके विचार कैसे आपके विचार अच्छे और आपका आच्रण अच्छा है तो आपका विरोधी आपका दुश्मन आपसे आपसे द्वेश करने वाला भी कहेगा ठीक है मेरी इसके साथ बनती नहीं है मकर इसका विचार बहुत अच्छे है इसके अच्रण बहुत अच्छा है वो पीठ पीछे परसं साथ करेगा सामने तो वही है सभी चापलोशी करते हैं. पीठ पीछे आपके विरोधी भी आपकी परसं साथ करें तो समझो कि आपकी लाइन या आपकी यात्रा सही चल रही है और जो था परसिद्धी आप करो कुछ ना और परसिद्धी ऐसे ही मिलती रहने है भगवान महावीर को गए हुए 26 कितने साल हो गए? कितने साल हो गए? कितने भी तिर्थंकर हैं गए हुई कितने शाल हो गई और कुछी ने उन्होंने परसिद्धी नहीं करी अपनी उनके कारियों से उनकी साधना से आज भी हम उन्हें नमस्कार करते हैं कितने वरस होगे आदिनाथ भगवान को आज भी हम आदिनाथ के स्तोत्र भक्तांबर स्तो कुछ काम करना नहीं है प्रसिद्धी के लिए अच्छे कार्ये करना बहुत जरूरी है प्रवक्कार के कार्ये करना बहुत जरूरी है यदि आप अभी सुना थे ना महातमा गान्दी के बारे कुछ अच्छे कारे करिए तभी तो हम अपने बाप को बाप नहीं कहते अपने पिता को पिता नहीं कहते मगर फिर भी कहते हैं बापू महातमा गान्दी कहते हैं तो कुछ किया है तभी उनका नाम हुआ है ना और हम करना कुछ है चाहते हैं नहीं है और हमारा नाम हमारी परसिद्धी हो ऐसा कभी हो ही नहीं सकता इस जीवन में चार चीज़े हैं इन चार चीज़ों को बढ़ाओ तो मुक्स की तरफ ले जाते हैं और यदि घटाओ तो नर्क की तरफ भी लेके चले जाते हैं पैसा बड़े मना नहीं करते हैं, पैसे के साथ पुन्ने कमाओ, जितना पुन्ने कमा सकते हैं, उतना पुन्ने कमाना पुना, परिवार को परिवार के बीच में रहो, मगर परिवार के अंदर आपके चलती है के नहीं चलती है, कभी ये देख ले ना, आपके बेटे आपके मा मानते तो आप जब नहीं मानते तो समझ लेना कि कहीं मेरे में मिश्ठिक है कहीं मैं चूंक रहा हूं कि जहां मेरे बच्चे मेरे परिवार मेरा कहना नहीं मानते बस अपने को सुधारते चलो अपने आप सुधरोगे तो आपके बच्चों कभी सुधार आना शुरू हो जाए परशंसा परशित्ति ये चार चीदियें इन्हीं में हम पूरे जीवन में उल्चे पड़े रहते हैं मगर जीवन का सार है मैं बता दू बता के अपनी बात को यह पूर्ण करता हूं जीवन का सार है लाब लाब अव yes के आप कर नहीं करते हैं यह वहाँ वाड़ वर्क करता मैं कॉलिज में जाओंगा अच्छे में मुझे पार मिलेकर अच्छे कॉली से में और यॉच्छे पेकिज मिलेगा विसका लाब है education का लाब है हम सादू बने हैं कि हमें पता है कि इस जीवन में मौक्ष नहीं है इस पंचम काल में मौक्ष नहीं है तो हमारा सादू जीवन खराद बेकार हो गया क्या हमें यह आस है विश्वास है सद्दा है कि हम इस महारक पर चले हैं तो कभी नहीं कभी तो मौक्ष मिलेगा इसी आँच में हम सादू बने जीवन का सार है लाब और लाब कैसे मिले लाब का उल्टा कर लो लाब का उल्टा बला करते जाओ लाब अपने हम मिलता जाएगा बला करो ना और लाब मिले ऐसा भगवान महावीर के मैथोमेटिक में इन कभी नहीं है बस जीवन में भला करते जाओ लाग अपने हापी अपने हापी मिलता चला जाएगा यही जीवन का सार है इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात को यहीं पूर्ण करता हूँ